अगर आप ट्रेड बनाएंगे तो आपको मुनाफ़ा जरूर होगा तो आज की वीडियो काफी स्पेशल है और अगर आप इंटर डे ट्रेडिंग करके पैसा बनाना चाते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जूड देखेगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी भी जरूर प्रेस कर दीजेगा तो मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा पहले ले जाओंगा आपको टेलिग्राम चैनल पे क्योंकि आज हमने आपको दोस्तो कुछ रिक्यमडेशन दीती टेलिग्राम चैनल पे और उसके अकॉर्डिंगली आप कल के दिन में वैसे ही ट्रेड अपने बना सकते है तो बहुत अच्छे rates अब भी आपको मार्केट में मिल जाएंगे और ऐसे rates पे दोस्तो अगर आप ट्रेड बनाएंगे तो यहाँ पे आपका SL भी कम है और target के chances भी काफी जादा रहेंगे तो यहाँ पे पहले मैं आपको लेके जाओंगा अपने telegram channel पे तो यहाँ पे हमने कुछ stock आपको recommend करे थे आज के दिन तो यहाँ पे हम देखते हैं पहला जो stock है जो specially हमने आपको कल भी recommend करा था और कल इसमें पैसा बना था और आज इसके अदर टाइम फ्रेम में दोस्तों एक pattern मना है जिसको बोलते हैं बीरी शेरमी पैटर तो stock का नाम है दोस्तों Amboja Cement Amboja Cement का अगर हम देखते हैं तो 369.50 पे हमने आपको recommend करा था फिर उसके बाद हमने आपको 373 पे वोला था कि position shot मना सकते हैं तो हम क्या करेंगे पहले Amboja Cement के चार्ट पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सीखते हैं तो यह देखे का दोस्तों यहाँ पे मैं आपको Amboja Cement का चार्ट आपके सामने लगा देता तो उसका almost 1 to 1 के आसपस का target आया था बैसे 1 to 1 target पूरा आया नहीं था इसका और इसमें आज एक बड़ी तेजी देखने को मिली बट यहाँ पे अगर हम इसके 4 अबरली या फिर डेली के चार्ट पे जाता हूँ तो इस area को करते तो थोड़ा सा zoom और यहाँ पे देखेंगे क इस जगह पे जो पहले जो तेजी आई थी इसमें उसके accordingly यहाँ पे पैटर्न मन गया था जिसको बोलते है बेरिश हैरैमी यहाँ पे एक बेरिश हैरैमी पैटर्न है दोस्ते बेरिश हैरैमी जो पैटर्न है यह uptrend को downtrend में convert कर देता है वैसे हमने आपको इसके बारे में detail म अपने online course में बताया हुआ है बट फिर भी अगर आप देखेंगे कि यह जो first candle है यह four hourly chart है दोस्ते मैं लिख देता हूँ H4 जो कि चार घंटे में candle बनती है तो यह जो candle है दोस्तों इसमें वॉल्यूम था और जो इस second candle देख रहे हैं दोस्तों इसमें वॉल्यूम कम था तो पहली candle में वॉल्यूम जाता था second candle जो थी वो consolidation candle थी यानि कि कम वॉल्यूम के साथ candle थी और third candle में दोस्तों पूरी तरीके से वॉल्यूम था और यहां पे इसका लो जो ब्रेक हुआ था वो आता 367 के आसपास तो 367 का जो rate था दोस्तों selling rate था यहां पे अपर अपनी position short में सकते थे हाला कि अगर मैं इसके SL की बात करूँ तो SL इसमें जो बनता है वो इस candle के high का बनता है जो कि यह दोस्तो 376.40 यहां पे मैं लिख देता हूँ SL है इसका 376.40 मैं 377 इसमें लिख देता हूँ अब यहां पे अगर आप position मनाते हैं 367 पे selling की और 377 का इसका अगर SL बनत हूँ तो दोस्तो 357 का इसमें target इसमें बनता है अब समझना पड़ेगा कि 357 का target बनता है 377 का SL बनता है और आज हमने आपको 373 के आसपर recommend कर रहा है कि यह अच्छा प्राइज है सेलिंगा मैंने specially message telegram channel में भी डाला था आज इसका high बना है 374.65 का तो यहां पे मैं कहना है पहले कहना चाहूंगा हमारा जो channel है वो एक educational channel है अगर आप हमारे बताएगे किसी stock में कोई trade मना थे हैं तो वह इसका आपका अपना है तो profit भी आपका है और नुक्सान भी दोस्तों आप यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि 373 पे अगर आप position shot बनाते है 377 के SL के स तो target बनता है 357 और अगर हम इसे calculate करेंगे तो target आपका 16 points का मनेगा तो 4 point का SL है और 16 points का दोस्तों आपको target मिलेगा तो risk reward ratio है जो है वो दोस्तों भाग अच्छा वैटता है मुझा सिमिट के साथ तो आशा करते हैं सारी analysis जो मैंने को सिखाई है वो आपको समझ में आ गई हो तो इस चीज को दोस्तों ध्यान में रखेगा ऐसा हमने आपको लास्ट मत में access bank में भी काम कराया था और access bank में भी दोस्तों महां पर बड़ा पैसा बना था अब दूसरा stock यहां पर recommend करना चाहूंगा दोस्तों वह हमने बताया था Apollo Hospital Apollo Hospital में पैटर मनाता है जिसको बोलते है आप शूटिंग स्टार या फिर आप इवनिंग स्टार भी बोल सकते हैं साथ सा डबल टॉप पैटर में था 3736 पे position shot बनाने के लिए हमने आपको recommend करा था तो यहां पर क्या करेंगे हम इसके चार्ट पर जाएंगे और चार्ट पर हम आपको समझाएंगे तो यहां पे मैं आपको Apollo Hospital का चार्ट आपके सामने दिखा देता हूं Apollo Hospital में जब हमने आपको recommend किया था मैं पहले आना इस एरिये को थोड़ा सा जूम अलड़ी है यह तो मैं आपको बताता हूं कि 3736 पे यहां पर देखेंगे इस जगह पे यह डबल टॉप पैटर मना हुआ है 3736 पे बोलाता कि short position बनाने के लिए जैसे कि आप इस जगह पर देखेंगे तो 3736 का rate था और अभी इसने जो closing करिया वो करिया 3754 के आसपास की 3736 पे जब हमने को बताया था कि short position आप बना के चले Apollo hospital यहां पे लिखाव Apollo hospital का चार्ट है तो यहां पे top 1 है और इस जगह पे top 2 है सासा यह दोस्तों shooting star pattern है बहुत अच्छा pattern है और मैं कहता हूं इसकी जो confirmations होती है काफी अच्छी होती है और return भी इसमें इसमें negative divergence पीचे जो दिखाई दे रहे थे यह देखेंगा दोस्तों यह क्या है पूरी तरीके से negative divergence है अब यहां पे किस तरीके से आप trade बना सकते हैं उसके बारे मैं बात करूँगा कि यह चो rate है 3754 का जो market में आज close करा है अच्छा rate है sell कर सकते हैं इसमें अब बोले कि मैं इसके high की बात करूँ तो 3788 यानि कि मैं लिक देता हूँ 3789 के आसपास का क्या है इसका क्या है SL है किसमें Apollo Hospital में और अगर मैं target की बात करूँ तो target मुझे जो लग रहा है दोस्तों बहुत जल्दी आपको 3650 के आसपास दिखाई दे जा सकता है तो इस जगा पे आप इसको ध देखने को मिल सकता है अच्छी opportunity है Apollo Hospital में भी turn करके आप पैसा बना सकते हैं यह दोनों stock काफी अच्छे है जो मैंने आपको पहला stock बताया था और यह दूसरा जो stock है दोनों में आप trade करके पैसा बनाई है का जरूर क्योंकि क्या होता है ना कि आप वीडियो देख तो लेते अब मैं आपको तीसरा stock बताना चाहूंगा दोस्तों वह है भारत फोर्ज भारत फोर्ज में पैटन मनाता है जिसको बोते हैं बेरी शरायमी पैटन तो भारत फोर्ज जो हमने आपको 818 के आसपर रिकेमेंट कर दिया था भारत फोर्ज के चार्ट पे जाएंगे और यहां पर समझेंगे अब भारत फोर्ज जो है यहां पर अबर्ली चार्ट में आपको दिखाऊंगा हमने आपको कितने पर रिकेमेंट कर रहा था 818 रुपे और इस जगह पर देखेंगे कि क्यों रिकेमेंट कर रहा था पहले हम इसको समझेंगे कि यहां पर बेरी शरायमी पैट इसे 6.0 नीचे आ गया टार्गेट आपने बुक कर लिया होगा ऐसा नहीं है अब इसमें बड़ी रावट बाकी है हाला कि मार्केट आज पॉजिटिव था बट भारत फोर्जार नेगेटिव में था क्यों आप क्योंगे पैटन मनावा था अगर मैं इसके एसल की बात करू तो क्योंकि एसल जो है इसमें जो बनता है 832 का बनता है आट सो बतीस रुबे का एसल बनता है इसमें और यहां पर अगर मैं टार्गेट की बात करू तो टार्गेट मुझे जो लग रहा है इसमें बहुत जल्दी 790 रुबे का आपको दिखाई दे जा सकता है उसे नीचे लिए सकता है रीजन के क्योंकि यहां बेरी शराइवी पैटर मना है सेंग फर्स्ट बुलिश केंडल है और सेंड के है बीडिश केंडल है अब बुलिश केंडल में पर आपको बहुत सारे लॉजिक देखने पड़ते हैं कॉन से ट्रेंड में हैं कितनी केंडल होनी चाहिए यानि कि Unbreakable High होना चाहिए इसके लाबा कम सेका और देखते हैं एकडिस्टिक पैटर में 20 से जादा के लॉजिक है यानि कि 20 से जादा लॉजिक आपको एकडिस्टिक पैटर में देखने को मिलेंगे जो मेरे ओनलाइन के स्टूड़न है यानि कि Online को जिससने परचेस किया ह यहां पे 790 का rate मैं आपको जो बता रहा हूँ जो future की prediction मैं आपको दे रहा हूँ यानि कि मैं कहा रहा हूँ कि 890 आ सकता है उसके भी reason है क्योंकि बहुत सरे factors हैं अगर हम बात करें अगर candlestick की ही बात ना करें और इसमें area को थोड़ा सा minimize करूँ तो यहां पे मैं daily chart देखूं या फिर मैं four hourly chart देखू time frame के combination के साथ तो वहां पे भी दोस्तों हमें यहां पे shooting star दिखाई दे रहा है यह देखेंगे shooting star है next candle वीरिश है और अगर मैं इसके अबली चार्ट पे ही जाओं और इस area को मैं थोड़ा सा minimize करो तो यहां पे देखेंगे कि यह trend line का भी क्या ले रहा है support ले रहा है इंडिकेटर का मालब यह नहीं होता है इंडिकेटर से इंडिकेशन देता है को इशारा देता है confirmation नहीं देता यह नहीं कि एक लेंग में दूसरी लेंग को कार्ट दी तो आप माइन कर लेंगे आफी sell कर लेंगे वह कुछ देर के लिए ठीक लगता है बट जब market चाहिए इंटरडे टेडिंग करें चाहिए फिर आप पोजिशनल करें मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपका पैसा टेकनिकल अनैलिस में जरूर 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 बनेगा और जो रिक्रमेंडेशन हम आपको टेलिकरंग चैनल पर मौर्निंग में देते हैं उसमें 80% की एकुर कर रहा था यहां पर DLF के चार्ट पर जाएंगे तो DLF के चार्ट पर हम इसको समझेंगे 311 पैसी पैसे पे क्लोजिंग करी है इसने लो बना दिया है इसने आज का 310 और 35 पैसे गा पर इसका वालब यह नहीं है कि आपने यहां पर प्रॉफिट बुक कर लिया ऐसा नहीं को पहले तो मैं आपको अबर्ली चार्ट पे बतायाता हुआ पहले आपको फिर मैं आपको स्वेरी चार्ट पर लेके हैं और शाट कि पांँ को कि यहां पर इवनी इसने से ब्रॉड पैके सास्जार स्वत च्था पैटन और इन सब्सुर्ण पैटन है और सेलिंग जो बनती थी इसकी 312 उर्पे के असपास की बनती थी लो बना दिया इसने 309 उर्पे 802 के असपास अब अभी यह 306 उर्पे के असपास लग रहा है कि आ सकता है बट अगर मैं इसे थोड़े लॉंगर टाइम फिरिम की बात करूँ या फिर डीली यहां पर क्लियर कट यह ब्रेक ओट फिलिर की तरफ इशारा दे रहा है कैसे क्योंकि यह एक रेजिस्टेंस था यहां से मार्केट डॉन आया और उसके बाद यहीं से ही तरी चुपर्ड के पर बहुत ज्यादा बड़ा होता है आप अगर इस बात यकीन ना माने तो आप हि आपको यह चीज समझ में हाजेगी बट उसके लिए आपको technical analysis आना चाहिए same मैं आपको कहा रहा हूँ कि अब आप DLF में किस तरी की position मना सकते हैं एक मैं आपको trade बताऊंगा DLF में वो आप करके देखेगा आपका पैसा जरूर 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 बनेगा देखें क्या करना है आपको यह जो candle है यानि कि आज की जो बेरिश candle है DLF में उसका low बनता है दोस्तो 310 रोबे 35 पैसे का और DLF का हाई है 318 रोबे 70 पैसे का 310 रोबे 35 पैसे अगर यह break करता है कल के दिन position short बना सकते है फिर से कहना चाहँगा educational channel है कोई trade बनाएंगे तो रिस्क आपका अपना है 310 रोब 35 पैसे के नीचे short position बनाएगा और SL रखेगा 319 रोबे के आसपास का target मैं आपको देता हूं दोस्तों मैं आपको target देता हूं 290 रोबे के आसपास का आपको वो target बहुत चल्दी दोस्तों देखने के लिए मिल सकता है 20 रोबे का target दो दोस्तों आपको मैं 310 रोब 35 पैसे के नीचे reason क्या है क्योंकि breakouts of failure होते है ना उसके उसके बाद market बहुत तीरी से गिरता है जैसे आपने Tata motor में देखा होगा जैसे ही आपने SBI में भी देखा होगा वो सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाएगी हाला कि SBI गिराता फिर रिकवर होगा बट देख लेना दोस्तों आने वाले टाइम पे दो चार दिन या फिर एकस्पैजी से पहले देख लेना market आपको कहां पे दिखा देगा ग्यारा से बारा साल हो चुके हैं ट्रेडिंग करते हुए ग्यारा साल से दोस्तों पड़ा आ रहा हूं टेकनिकल अनायलिसेज तो बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसे हमने market में कई बार देखने को मिले हैं तो इन चीज़ों के हम यूस्टू हो चुके हैं अब कोई बात है बारे में आपको बताया अब इसके इलावा भी बहुत सारे स्टॉक हैं यहां पर अगर मैं लेके जाओंगा तो यहां पर देखेंगा इस जगहां पर अगला है यहां पर लुपिन में भी शूटिंस टार मना था और चार्ड कीवरें बताओं लुगत साथ साथ दोस्ता आपको कहना चाहूंगा कि अगर आप अपनी एकृटी सेटी सेटी परसंट करना चाहें तो को जोट जोट करें क्या है अब यहां पर सपोर्ट क्या मिलता है उसके बारें बात करें यहिए अपने कोडस ले ले वाट आपको कोई भी करिए मुझे कॉज़ेन करें मैं आप से बात करूंगा क्योंकि मेरा नंबर है हो सकता है आपने call करा मैं pick नहीं कर पाया अभी भी बहुत सारी 15-20 call है जो अभी pending में है मैं शाम तक सब पर callback करूँगा आपको पता है कि मैं callback करता हूँ दूसरा दोस्तों यह है कि WhatsApp में इसे chat कर सकते हैं तीसरा यह है कि मैं आपको अपना personal telegram channel दूँगा यह तो public channel है आप public channel का हिस्सा नहीं बने है तो आप लिखे चार्ट analysis telegram channel पे इसका हिस्सा आप बन सकते हैं लोगों देख लेजी हमारा पहचान है इसके साथ मैं आपको अपन लिखने को मिलेगा देखो यह सारी चीजी analysis जो होती है माझी private telegram channel में मिलती है और मैं आपको कहना चाहूंगा अगर आप private telegram channel का हिस्सा नहीं बने है एक बाद बनके देख लीजिए को पहले course ले लीजिए उसको study करें फिर यहाँ पर private telegram channel पे आजए यह 100% आपका पैसा ब बनेगा और आपका खुद का motivation level high होगा आप किसी और के उपर dependent नहीं होंगे तो personal telegram channel के साथ साथ हम Sunday webinar भी करते हैं जिसमें हम live आते हैं live 30 minutes का मारा होता है webinar जिसमें आप अपने doubts कूच सकते हैं stocks related या फिर आप बहुत सारी चीजे हैं उसमें हम next week की strategy भी आपके साथ plan करते है यानि next week की strategy यानि कि next week में किस तरीकी की strategy आप बनाए उसके बारे में भी चर्चा करते हैं तो Sunday का webinar मिलेगा आप मुझे call कर सकते हैं WhatsApp कर सकते हैं साथ साथ आपको personal telegram channel मिलेगा और चौती चीज हम meetup भी करते हैं meetup का पार भी आप बन सकते हैं तो आठ ज़र पे देखे यान निफ्टी में क्या है दोस्तों थोड़ा सा इसके बारे में चर्चा करना चाहूंगा देखे निफ्टी के बारे में मैंने पहले बताया था तीन ने पहले वीडियो बनाई थी कि यह डाक फ्राउट कपर पैटर्न मना है और इसमें बारिश होने वाली है कुछ ऐसा इस तरी आप अप हो गया तो 15632 के नीचे आया है नहीं तो इस चीज को समझना बढ़ेगा आपको क्योंकि तेखो सुनो तो पूरी तरीके से सुनो आदा दूरा सचर्णा जूट से जादा खतरना होता है तो ट्रॉल कट्रे से पहले पहले देख लिए 15632 तो आया ही है जब उसके नीचे आएगा तो पोजिशन आप अपनी शौट में मना सकते हैं मैंने कहीं बार आपको 15850 के आराउंट सेल कराया के 15650 के आसपर बुक कराया है प्रॉफिट दो पर एक करा चुका है इस बार तो मैंने खुद प्रॉफिट बुक नहीं करा था क्योंकि मुझे लग रहा सब्सक्राइस में 15915 का अगर आपके बार पोजिशन है अबी अगर आप करी कर रहे हैं कुटे वगर ले रखें आपने बादरा नो सब्सक्राइब काटता है कल तो एक्जिट हो जाना कोई बात नहीं लॉस्ट प्रॉफिट मार्केट में चलता रहता है अगर मैं कूरी अन सब्सक्राइब करेंगे और यहां पर निफ्टी जिसको हम बोलते हैं यह पैटन मना जिसको फ्लाग हो सकते हैं इस तरह की अभी इसमें इसमें देखने को मिल रही है अभी कोई बात नी थोड़ा सा वेट करेंगे 15915 काटेगा तो मैं अग्युमनी पोजिट कर दूंगा ज इस अनिवर ऐसल कट गया तो भीया मैं शोग बनाऊ ऐसल नहीं है ऐसल कटेगा तो एक्स रिट हो जाएंगे लाउस बुक करना भी मार्केट में काफी ज्यादा ज़रूरी होता है इसके इलाबा कहना चाहूंगा दोस्तों एक चीज आपको दिखाना चाहूंगा डौ जोंस लिए भी मनाई थी जिसमें मैंने बोलता है हैंगिंग मैं पैटर्न है सेलिंग की कन्फरमेशन आ चुकी है लग लाता कि थोड़ा सा नीचे गिर सकता है बट यहां से तेजी आ गई तो अभी 34,930 के असपस का रेट चल रहा है तो कहना चाहूंगा वीकली चार्ट में आप कि की बात खुरूप 15,600 से 15,900 की एक रेंज बनी हुई है कोई लोग कहना भया 15,900 काटे गा तो फिर तो तहल का मत जाएगा मार्केट में ऐसा भी हो सकता है कि 15,900 ब्रेक करें और इसके बाद गिरावट आ जाए ऐसा भी हो सकता है कि 15,600 के नीचे जाकर वहां से तीजी आ ज जाएगी कुछ लग रहा है मार्केट में कुछ में कुछ होने वाला है तो इसलिए मैं भी शांत बैठा हूं और आप भी थोड़ा शांत बैठिए कम कॉंटिटी में काम करें ऐसल करता तो एक्जट हो जाएगे क्योंकि यह जो भी एक डिट महीना रहा है उसमें सब को लॉ मुझे लग रहा है ऐसा हो सकता है कि मिया हाई बन जाए और उसके बाद इसमें बड़ी गिरावट है या फिर यहां से भी इसमें गिरावट देखने को मिल सकते हैं क्योंकि हैंगे में पैटरन है अगर मैं इसके डैवर्जंस की बात करूं तो डैवर्जंस बहुत बहुत इसलिए बतानों दोस्तों बहुत कम ऐसे डैवर्जंस देखने को मिलते हैं वीकली चार्ट पे और यहां से लग रहा है कि 29-30,000 पर बहुत जल्दी देखने को भी आपको मिल सकता है डाव जोन्स तो जो चीज मैं को कह रहा हूं आप इसको रिकॉर्ड कर लेना कुछ वक्त रिडिमेट अकांट ओपन कराएंगे तो मैं आपको संडे का वेबिनार लाइफ टैम के लिए फ्री आप कॉस्ट दूँगा तो आशा करता हूं आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें कोई सब्सक्राइब कर सकते हैं आज के लिए इतना ही दोस्तों धन्यवाद